हाई गाईज कैसे आपस हूँ जिस तरीके से बाइओलोजिकल वाइरस धाट इस कुरोना वाइरस हमारी बोडी के लिए काफी ज्यादा डेंजिरस है सेम उसी तरीके से कम्प्यूटर वाइरस हमारे मोबाइल डिवाइस, कम्प्यूटर या फिर कोही सार्व एलेक्टनिक डिवाइस के लिए काफी ज्यादा ख़दरनाक होता है उसे खंप्यूटर वाइरस हमारे डिवाइस में आने के बाद किस-किस तरीके के प्रोलम को क्रेयेट कर सकता है और किस तरीके से हम अपने डिवाइस को वाइरस से बचा सकते हैं ये भी जानोगे सो गाइस वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है तो वीडियो को लाज तक जरूर लेखना जैसे कि आपको पता है कि अभी के टाइम पे हरें इनसान के पास mobile and electronic device है जिसके अंदर financial detail and almost सभी accounts के passwords रहते हैं और काफे सारे secret media files भी रहती हैं जैसे इमेजिन कि in case अगर hacker को आपके phone के access मिल जाता है तो वो सारा कुछ को access कर सकता है इतने इने recently काफी सारे ऐसे cases हुआ है जिसके अंदर ये पाता जान OTP को किसी दूसरे नमर पे divert करा गया है और ये कोई बड़ी बात नहीं है तो guys technology तो exponentially grow कर रही है robotic, automation, artificial intelligence की help से हर एक चीज़ को automatic किया जाड़ा है that's the reason कि cyber crime तो उतने exponentially grow कर रही है जितने भी cyber crime होते है, cyber attack होते है उसमें से काफे बाहर हम लोग virus के बाड़े में सुनते है तो actually में ये virus होता क्या है हमारे mobile device में ये आता कैसे है तो computer virus एक malicious software program होता है malicious software का मतलब होता है वैसा software जो design करा गया हो, जो create किया गया हो अगर simba सा समझाओ तो वैसा computer program या फिर वैसा computer software जो हमारे computer mobile को effect करता है हमारे computer ये mobile को harm पहुचाता है या फिर harm पहुचाने के intention से बनाया गया हो वैसे software को, वैसे line of code को हम लोग virus बोलते है तो ऐसे software program बनाने का intention ही होता है किसी भी computer के अंदर unauthorized data को access करा जा है और data को break करा जा है तो आप internet पर जाते हो, किसी और software को download करते हो अगर ये virus हो हैं से download हो जाता है तो basically इस virus को जिस लिए design करा गया होगा या वो अपने काम को execute करेगा without आपके permission या आपके phone में download होगा और ये जिस भी काम के लिए design करा गया होगा automatically अपना काम करने लग जाए पर इसे script virus ये क्या करता है हम लोग internet के use करते है किसी ने किसी browser के उपर तो basically ये script रहता है line of code रहता है जो हमारे browser जो उस browser में आता है and browser में हमारे बहुत सारे history रहता है बहुत सारे वहाँ पर password सेव रहते है email से रहता है तो ये script virus का काम है कि हमारे browser में जितने भी information है without हमारे permission ये यहाँ से चोड़ी करता है और अपनी server के send करता है दूसरा होता है boot sector virus इसका क्या काम है? boot sector virus का simple सा काम है कि आपका जो files रहता है आपका जो roam रहता है जहाँ पर operating system installed रहता है तो वहाँ पर जाकर वहाँ के file को manipulate कर सकता है encrypt कर सकता है, delete कर सकता है या फिर वहाँ पर जितने भी आपके media files है उसको ये अपनी server से connect रिके वहाँ पर send भी कर सकता है तो basically boot sector virus को mainly design ही किया जाता है hard disk drive के अंदर जो data है उसके साथ मैंनों plate करने के लिए और और भी काफी जादा viruses होती है तो अभी जमस्ते हैं कि हम इन सारे viruses से कैसे बस सकते हैं या फिर ये virus हमारे phone में आता कहां से तो guys हम लोग काफी जादा internet and social media का use करते है and guys जैसा कि आप सबको पता है कि हम लोग internet को हमेशा on करके रखते हो जब आप mobile के internet को on करते हो तो आप पूरे दुनिया के हड़ एक server से connected हो जाते हो and अगर आपके phone में कोई virus काम कर रही होगी तो वो आपके data को send कर रहा होगा किसी ने किसी server पे तो इसलिए जब तक internet का use है तभी आप internet से connected रहो आतरवाज अपने mobile data को off करें रहो second चीज़ आप वो ही website पे जाओ जो secure हो तो वो आपको जैसे पता चलेगा तो जिस भी website पे जा रहे हो अगर उसके आगे http एस protocol को फॉलो कर रही है और उसके आगे अगर log दिख रहे है आपको तो वो website ज्यादा secure है as compared to http अगर आप http website पे जाते हो तो प्लीज वहाँ से कुछ भी download मत करो है कि इस data को accept मत करो even वो website secure नहीं है तो प्लीज उसको visit ही मत करो step 3 हम लोग काफी ज्यादा social media का use करते है और उसमें से काफी friends हमें offers के links भेज रहे होते हैं तो friends पे तो trust करो but links पे trust मत करना और offers वाले links पे कभी भी click मत करना जब तक कि आपको 100% पता नहों कि हाँ ये link किस चीज करो और अपने phone या computer के application को background में बंद करके रखो इसे आपके memory बच्चे की battery बच्चे की कर रहे हैं कैसे data leak हो रही है तो इस सब चीजों के बारे में aware रहो because इस technology के दुनिया में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा अगर important है तो वो है awareness hope guys आपको computer virus के बारे में कुछ knowledge हुआ होगा अगर किसी भी तारीके का doubt है तो please comment करो अगर इस तरह की quality content के लिए आप चैनल को subscribe कर सकते हो मिलते हैं नेक्स टूडियो में तो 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 क्लिए टिक किया और और बाई